राम राम भाई लोगों, मैं तारा भाई जीतू और भाई लोगों आज की वीडियो में टेस्ट करने वाले हैं इस बजट और बहुत ही खूबसूरत Microphone को। भाई मैंने जिससे इस Microphone को अमेज़न पे देखा, मैंने सोचा भाई इसका रिव्यू जरूर करना पड़ेगा क्योंकि मेरे को बहुत ही खूबसूरत ये Microphone लगा। हालांकि जितना बड़ा मेरे को अमेज़न पे लगा उतना बड़ा नहीं है, बहुत ही स्मॉल कॉम्पैक्ट, कम पैसे का, कम वजन का और छोटी साइज का Microphone है, लेकिन दिखने में बड़ा ही खूबसूरत बनाया भाई कंपनी ने। maono कंपनी का ये Microphone है, तीन हज़ार रुपये के लगभग, बत्तीस सौ रुपये के लगभग ये आता है। इसके डब्बे पे जो प्राइस लिखी है वो लिखी है चार हज़ार चार सौ निन्यानवे और मोटे मोटे अक्षरों में लिखा हुआ है मेड इन चाइना, वो बात ध्यान में रखना। और उसके अलावा भाई USB microphone है, कंडेंसर Microphone है। और डब्बे में क्या मिलता है वो चलो हम देखते हैं। इस डब्बे में मिलता है हमको बहुत ही आनंद। तो भाई डब्बे में जो है ना, ये एक तो सबसे बढ़िया चीज़ मुझे लगी कि बत्तीस सौ, तैंतीस सौ, तैंतीस सौ रुपये के लगभग ये Microphone मिल जाता है। और इसमें सोक माउंट जो है और इसका जो पॉप फिल्टर है और उसके साथ में ये तीन टांग वाला स्टैंड, ये डब्बे में ही डले हुए मिलते हैं। तो ये सारा स्टैंड स्टैंड लगा हुआ था, मैंने इस स्टैंड को तो हटा दिया और अपने इस आम वाले स्टैंड पे लगा लिया। लेकिन एक चीज़ मुझे जो कि कंपनी और भी अच्छी कर सकती थी भाई, कि इस स्टैंड को हटा के इस आम वाले स्टैंड में लगाने के लिए एक बीच में छोटा सा एक अटैचमेंट आता है, कंपनी ने वो अटैचमेंट इसमें नहीं दिया, तो वो भी दे देती तो थोड़ा सा प्रॉब्लम नहीं होती। वो मेरे पास पड़ा था, तुम्हारे पास नहीं होगा, तुमको मंगाना पड़ेगा। वो आ जाता है कुछ पचास सौ रुपये का, वो तुमको मंगाना पड़ेगा। आम वाले स्टैंड पर लगाना चाहते हो, अदरवाइज अपने डेस्क पर रखना चाहते हो, डेस्क के लिए तो स्टैंड कंपनी ने दिया है। अब भाई सबसे जो बढ़िया मुझे इस Microphone की बात लगी वो ये कि भाई बहुत ही खूबसूरत दिखने में ये mic है और इस mic ने वो प्रॉब्लम सोल्व की है जो कोई भी कंपनी नहीं कर रही है मेरे भाइयों। और वो प्रॉब्लम क्या है कि कंपनी जब Microphone बनाती है, जैसे कंडेंसर Microphone है ये, तो कंडेंसर Microphone अधिकतर जो भी देखोगे वो यूं काम करते हैं, मतलब ऐसे सामने से आवाज़ जाती है तो तुम कैमरे के सामने बोलोगे तो ऐसे रखोगे Microphone को तो आधा मुंह तो तुम्हारा वो Microphone यूं ही घेर लेगा। लेकिन इस तरीके से, इस तरीके से बोलने वाला कंडेंसर Microphone अभी तक बाजार में मैंने तो नहीं देखा भाई। और बाकी जो इस तरीके से बोलने वाले Microphone थे, जैसे ये है तो ये डायनामिक Microphone है, लेकिन ये कंपनी ने कंडेंसर Microphone को इस तरीके से बना दिया, यानी कि यहाँ से बोलोगे सीधा तो ये बीच में नहीं आएगा, यूं कर सकते हो। और देखो कितना कम बीच में आ रहा, अगर ये यूं होता, यूं होता तो ये कितना ज़्यादा बीच में आता मेरे, लेकिन यूं कंपनी ने बनाया है तो बीच में ये नहीं आ रहा है। वो सबसे बढ़िया बात मुझे लगी और खूबसूरती इसकी सबसे बढ़िया। और तीसरी चीज़, मेटल पॉप फिल्टर भाई कंपनी ने इसमें दिया। मेटल पॉप फिल्टर ये सामने देख रहे हो, ये पॉप फिल्टर है, यानी ये जो पैप है की आवाज़ बोलते हैं, अभी चेक भी करेंगे कितना ये रोक पाता है, तो उन आवाज़ों को रोकने के लिए। और बहुत ही भाई एकदम ऐसे मतलब सेटिंग इतनी अच्छी की हुई ना इस Microphone की, दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है भाई। साउंड कैसा कर रहा है वो तुम सुन रहे हो, मैंने कोई भी एडिटिंग की नहीं है इसके साउंड में, साउंड सारा इसी से आ रहा है। एडिटिंग में सिर्फ मैंने ये किया है कि इसकी आवाज़ थोड़ी बढ़ाई है, क्योंकि अभी मैंने पच्चीस परसेंट पे इसकी आवाज़ कर रखी है। और इसी के साथ में सबसे बढ़िया चीज़ जो मुझे लगती है कि इसमें वॉल्यूम नॉब दिया हुआ है, आवाज़ को कंट्रोल कर सकते हो Microphone से ही। मुझे भाई बहुत पसंद है ये चीज़ कि कंट्रोल मेरे हाथ में होना चाहिए, आवाज़ मैं अपने हिसाब से निर्धारित कर सकूँ। कई Microphone यूएसबी वाले आते हैं, उनमें कोई भी कंट्रोल दिया हुआ नहीं आता, कंप्यूटर में डायरेक्ट रिकॉर्ड होगी आवाज़, कंप्यूटर से कंट्रोल करो। लेकिन मैं चाहता हूँ कि Microphone पे ही हो और मैं Microphone से ही आवाज़ को कम कर सकूँ। अभी मैंने पच्चीस परसेंट पे आवाज़ रखी हुई है इसलिए, ताकि आवाज़ किसी भी कंडीशन में, मैं चाहे जोर से बोल रहा हूँ, चाहे मैं धीरे धीरे बोल रहा हूँ, चाहे मैं कैसे भी बोल रहा हूँ भाइयों, आवाज़ क्लिप नहीं होनी चाहिए, यानी कि जीरो डीबी से ऊपर नहीं जानी चाहिए। तो इसलिए मैंने ट्वेंटी फाइव परसेंट पर रखी है, वॉल्यूम थोड़ी मैं बढ़ा दूंगा, बाकी कोई भी एडिटिंग मैं नहीं करने वाला हूँ। तो ये देखो, ये पॉप फिल्टर जो है ना बहुत खूबसूरत लग रहा है, लेकिन ये काम करता भी नहीं करता, वो चेक करेंगे। तो मैं इसके पास से पहले तो फै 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 बोलूँगा और फिर थोड़ा दूर से बोलूँगा, तो देख लेना आवाज़ तुमको प्लोसिव साउंड जो है ना, यानी ब्लास्टिंग तुम्हारे कानों में सुनाई देती है नहीं सुनाई देती। सुनना, फै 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 फै, ये एकदम पास में था, अब मैं थोड़ा दूर जाके बोलता हूँ फै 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 फै। <laughs> भाई क्या क्या करना पड़ता है। अभी हवा मारता हूँ इसके अंदर, देखते हैं हवा कोई रोक पाता है नहीं रोक पाता। नॉर्मल हवा की आवाज़ सुन रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर ऐसा कुछ सुन रहा है तो मतलब ये भाई इतना काम नहीं कर रहा। लेकिन मेरे ख्याल से यार करना तो चाहिए काम, दिख रहा अच्छा है। और ये microphone जो है ना भाई किसके लिए काम का है, जो podcast करना चाहते हैं मेरे भाई, और जो मेरे भाई गेमर है, क्योंकि बहुत सारे मेरे भाई कम कमेंट करते हैं मेरी वीडियो के नीचे, उनके नाम के आगे गेमिंग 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 लिखा हुआ था, तो मैंने देखा मेरे बहुत सारे वो भी भाई व्यूअर हैं, तो उनके लिए ये ठीक है, podcast करने वालों के लिए ठीक है। tutorial बनाना चाहते हो कुछ भी, जैसे एफ एल स्टूडियो का मैं बनाता हूँ tutorial, वैसे tutorial बनाना चाहते हो, या फिर और कोई पढ़ाना पढ़ाना चाहते हो, पढ़ाते में बहुत सारे लोग जो टैबलेट से जोड़ के फिर उसमें लिख के, तो इसको डायरेक्ट मोबाइल से भी कनेक्ट कर सकते हो, इसको टैबलेट से भी कनेक्ट कर सकते हो, इसको अपने लैपटॉप से भी कनेक्ट कर सकते हो। और भाई जो लोग टाइम पास सिंगर है, टाइम पास सिंगर यानी कि जो starmaker और इससे टाइम पास करते हैं ना, starmaker उन एप्लीकेशनों पे गा के, तो वो अपने ईयरफोन की जगह इसको लगा सकते हैं। इसमें साथ में देखो यहाँ पे Headphone जैक भी दिया हुआ है, Headphone जैक में अपना ईयरफोन लगा के सुन सकते हो और इससे गा सकते हो। तो आपके फ़ोन से या फिर आपके ईयरफोन से तो बहुत ज़्यादा अच्छी रिकॉर्डिंग ये करेगा। लेकिन जो मेरे भाई प्रोफेशनल सिंगिंग करना चाहते हैं, जो अपने कवर सॉन्ग बनाना चाहते हैं बढ़िया क्वालिटी के और प्रोफेशनल म्यूजिक वीडियो बनाना चाहते हैं, भाई उनके लिए नहीं है ये काम का। तुम या तो कोई बढ़िया सा डायनेमिक microphone खरीदो जो कि आठ दस हज़ार रुपये का लगभग हो, और या फिर खरीदो कंडेंसर microphone जो ए के जी का आता है और ऑडियो टेक्निका एटी ट्वेंटी ट्वेंटी आता है। सबके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर देख सकते हो। इस microphone का भी लिंक मिल जाएगा ऊपर ही ऊपर। ये बहुत ही budget microphone है भाई, और जितनी चीज़ इसमें दी है कंपनी ने इतनी नहीं मिलती है, बहुत कम मिलती है। ये पॉप फिल्टर और ये डिजाइन मुझे सबसे अच्छा लगा, खूबसूरती इसकी सबसे अच्छी लगी, और बहुत ही पतला है, बहुत ही स्लिम है और बहुत ही लाइट वेट है भाई। मतलब ऐसे हाथ में पकड़ के भी गा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ये ये तो बहुत भारी है, ये बहुत भारी है भाई। ये जो ऑडियो एरे का डायनेमिक microphone है बहुत भारी है, लेकिन ये बड़ा ही हल्का है। ऑडियो टेक्निका का मेरे पास जो microphone वो भी बहुत भारी है, लेकिन ये बहुत लाइट वेट microphone है भाई। तो जो टाइम पास सिंगिंग करना चाहता है starmaker, starmaker पर वो भी ले सकता है। लेकिन अगर प्रोफेशनल टाइप का करना चाहते हो तो फिर भाई एक अच्छा कंडेंसर microphone लो, एक ऑडियो Interface लो और उसमें जोड़ के करो, ताकि उसमें तुम्हारे को ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये चीज़ें podcast के लिए और बाकी काम के लिए अच्छी है, बहुत बढ़िया ये microphone उसके लिए रहेगा, क्योंकि podcast के लिए या फिर tutorial बनाने के लिए तुम्हें बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करके बहुत महंगे microphone को लेने की कोई ज़रूरत नहीं होती मेरे भाइयों। अब हम इसकी चेक करते हैं प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट को, यानी कि मैं इसके पास से बोलूँगा एकदम, और पास से बोलूँगा तो तुम्हारे को साउंड में कितना बेस सुनाई देता है। जैसे वो रेडियो वाली आवाज़ नहीं होती क्या कि गुड इवनिंग 92.5 एफ एम पे आपका स्वागत है, उस टाइप का जो बोलता है ना, तो वैसा मैं बोलूँगा पास में आके, तो देखना मेरी आवाज़ में कितना बेस आता है और ये कितना अच्छी तरीके से ऑडियो को रिकॉर्ड कर पाता है।
तो अभी जो भाइयों मैं ना इसके Microphone के एकदम घुस चुका हूँ पॉप फिल्टर के अंदर, और अभी जो मेरी आवाज़ सुन रहे हो वो प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट मस्त आ रहा है एकदम। जितनी आवाज़ में मेरे बेस है, धीरे धीरे बोलने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि हो सकता है ऑडियो क्लिप हो जाए, बहुत पास से मैं बोल रहा हूँ। तो जितनी मेरी आवाज़ में बेस है वो सारी बेस ये रिकॉर्ड कर रहा है। तो अभी देख सकते हो बहुत छोटा Microphone है, लेकिन साउंड कैसा उस पर जज करना, इसकी डील डोल पर मत करना। खूबसूरत तो बहुत है भाई, मेरे को तो बहुत अच्छा लग रहा है, सबसे अच्छी तो मेरे को इसकी खूबसूरती लगी। तो कैसा साउंड आ रहा है देख के बताओ। और अभी मैं थोड़ा इससे एक अंगुली, इतनी अंगुली दूर होकर बोल रहा हूँ, तो देखो अभी मेरी आवाज़ जो है तुम्हें कैसी सुनाई दे रही है। रूम बिल्कुल भी ट्रीटेड नहीं है, और मैं ऐसे ऐसे रूम में इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ कि जो भी मेरे भाई जो है जो रिकॉर्ड करेंगे बाद में अपने घर पे कहीं पे भी, तो उनका भी रूम इतना ट्रीटेड होगा नहीं, तो भाई उस हिसाब से मैं जो है इसको चेक कर रहा हूँ। तो अब देखो ये इतनी दूर हूँ मैं, और अब मैं थोड़ी और दूर जाता हूँ, और मान लो आपका Microphone इतनी दूर है आपसे, तो थोड़ी वॉल्यूम बढ़ा देता हूँ इसकी। मैं वॉल्यूम मैंने बढ़ाई और इतनी दूर मैंने रखा। अब देखो कितना रूम रिकॉर्ड कर रहा है ये और कितना मुझे रिकॉर्ड कर रहा है, वो आप समझ सकते हो। मतलब रूम की टोन, एको, रिवर्ब कितना रिकॉर्ड कर रहा है, मेरी आवाज़ कितनी रिकॉर्ड हो रही है। और इस Microphone को थोड़ा और मैं दूर करता हूँ और मैं इसकी आवाज़ को और खोलता हूँ। अभी मैं आवाज़ इसकी खोल सकता हूँ आराम से क्योंकि मेरे से Microphone बहुत दूर है, एकदम मेरे पास में है नहीं। और अभी कैसी आवाज़ ये रिकॉर्ड कर रहा है, कैसी सुनाई दे रही है, मेरे से कम से कम ये आधा फुट Microphone दूर पड़ा है, जो कि तुम लोग करोगे गेम वेम खेलोगे तब आराम से। देखो इतनी दूर है और आवाज़ कैसी आ रही है, रूम का रिवर्ब कितना रिकॉर्ड हो रहा है वो सुनो आराम से, अपने हिसाब से डिसाइड करो। और अगर मान लो मैं इसके साथ में अपनी टेबल को भी मैं बजाता रहता हूँ, तो क्या ये टेबल की आवाज़ तुमको सुनाई दे रही है? मैं टेबल को बजा रहा हूँ और मैं साथ में बोलता भी जा रहा हूँ, तो टेबल की आवाज़ ये रिकॉर्ड कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्योंकि टेबल से ही मेरा स्टैंड जुड़ा हुआ है, सोक माउंट दिया हुआ है, तो अगर स्टैंड हिलता है तो उसकी आवाज़ होती नहीं होती, वो भी देखना कानों में लगा के ईयरफोन। आवाज़ थोड़ी कम कर लेता हूँ मैं और थोड़ा पास में कर लेता हूँ। और अभी देखो, अब इसका हम चेक करेंगे नॉइज़ रिडक्शन कितना ये नॉइज़ को इग्नोर करता है। तो पीछे से मैं आवाज़ करता रहूँगा, टेबल बजाता रहूँगा और बोलता भी रहूँगा, तो पीछे से कितनी आवाज़ रिकॉर्ड कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। मैं देखिए कैसे बजा रहा हूँ, मैं सुनाता हूँ आवाज़ टेबल की। मैं इसको Microphone को टेबल की तरफ करता हूँ। इस तरीके की आवाज़ में इस तरीके की आवाज़ मैं पैदा कर रहा हूँ और वो अभी मेरे बोलते हुए सुनाई दे रही है, नहीं सुनाई दे रही, नहीं सुनाई दे रही तो बहुत अच्छा नॉइज़ रिडक्शन कर रहा है Microphone, और अगर सुनाई दे रही है तो मामला फिर थोड़ा सा गड़बड़ है। चलो करते हैं बात। अभी भाई मैं पीछे से टेबल बजा रहा हूँ और जो है इधर से बोलता जा रहा हूँ, तो बोलने के हिसाब से मेरी आवाज़ कितनी सुनाई दे रही है और टेबल की आवाज़ कितनी सुनाई दे रही है वो तुम अपने हिसाब से डिसाइड करो। और मेरी आवाज़ जो है तो तेज़ रिकॉर्ड हो रही है, क्योंकि पहले मैंने Microphone की लेवल जो है वो कम रिकॉर्ड किए थे, अभी मैंने लेवल बढ़ा दिए हैं, तो ये बातें हैं। अब मैं चुप होता हूँ तो सुनना टेबल की आवाज़ को। तो भाई मैंने सुनाया तुमको कि मैं बोलते वक्त पीछे से टेबल की आवाज़ रिकॉर्ड कर रहा था, नहीं कर रहा था, मैं चुप हुआ तो फिर कर रहा था, नहीं कर रहा था। अभी मैं जो है इसकी फुल वॉल्यूम खोल दूंगा और उसके बाद मैं चुप हो जाऊंगा, तो तुमको सुनाई देगा कि ये कितना नॉइज़ वॉइज रिकॉर्ड करता है, नॉइज़ कितना आता है, क्या आता है। मैं कोई भी नॉइज़ रिडक्शन कुछ भी नहीं करने वाला हूँ इसमें। तो भाई मैं फुल आवाज़ खोल देता हूँ और मैं थोड़ी देर शांत हो जाता हूँ। आवाज़ पूरी खुल चुकी है और अगर पूरी आवाज़ खोल के तुम सांसों के तरीके से बोलना चाहो, विस्पर साउंड अगर रिकॉर्ड करना चाहो तो वो देखो ऐसा रिकॉर्ड करेगा। अभी मैं चुप हो जाता हूँ ताकि तुम सुन पाओ कि ये कितना नॉइज़ आसपास का रिकॉर्ड करता है। ओके।
Thank you. अभी आवाज़ मैं धीरे धीरे कम कर लेता हूँ। और अब भाई लास्ट एंड फाइनल टेस्ट हमारा सिंगिंग का टेस्ट जो है वो करेंगे। तो जो हमारे टाइम पास सिंगर है starmaker पे इन पे उन पे गाना चाहते हैं तो उनके लिए कि भाई देखो कैसी आवाज़ रिकॉर्ड करेगा। तो अरिजीत सिंह का एक और गाना मैं गाऊंगा। अरे भाई कितना ही बेसुरा मैं हूँ लेकिन अरिजीत सिंह के गाने ही गाता हूँ मैं सिर्फ। चलो। हम्म, झीना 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 रे उड़ा गुलाल, हो माई तेरी चुनरिया लहराई, झीना झीना रे उड़ा गुलाल, हो माई तेरी चुनरिया लहराई, रंग तेरी रीत का, रंग तेरी प्रीत का, रंग तेरी जीत का है लाई लाई लाई। बस भाई इतना ही गाऊंगा, इससे ऊपर मैं नहीं गा सकता क्योंकि नीचे मेहमान बैठे हैं और वो सुनेंगे कि भाई क्या कर रहा है अकेला अकेला, पागल हो गया क्या। तो ये थी भाई रिकॉर्डिंग इसकी आ, और maono के microphone की। क्या क्या मिलता है साथ मैंने बता दिया, ऑडियो रिकॉर्ड करके मैंने बता दी। तो अगर लेना चाहते हो podcast के लिए या फिर टाइम पास singing के लिए या फिर tutorial रिकॉर्ड करने के लिए या फिर टीचिंग वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए, तो ये microphone बहुत अच्छा भी लगेगा, सुंदर बहुत है भाई ये। और इसके साथ में सारी चीज़ मिल जाती है लगभग लगभग। सिर्फ एक वो वो अटैचमेंट और कंपनी दे देती जो मैं तुमको दिखा दूँ। देखो मेरे पास पड़ा होता है यहाँ पे कहीं पे, ये रहा इस microphone में। देखो यहाँ पे ये जो अटैचमेंट लगा हुआ ना, ये वाला अटैचमेंट जो लगा हुआ ना यहाँ पे, ये देख रहे हो, ये वाला, ये अटैचमेंट आता है, यूँ यूँ खुलता है ये और ये microphone में लग जाता है। क्योंकि microphone का जो ये छेद आता है ना भाई मेरे, ये छेद थोड़ा सा बड़ा आता है यहाँ से, तो डायरेक्ट इस स्टैंड में नहीं लग पाता वो, तो बीच में अटैचमेंट लगाना पड़ता है इस छेद को छोटा करने के लिए। तो वो काम कर सकती थी कंपनी, अगर दे देती तो बहुत अच्छा होता। कंपनी नहीं दिया, कोई बात नहीं, तुम खरीद लेना। और भाई ये थी इस microphone की टेस्टिंग। तो भाई लोगों आज की वीडियो में इतना ही। और जैसा मैं कहता हूँ कि बीट बनाते रहो, मजे करते रहो। Microphone का लिंक ऊपर ऊपर दे दूंगा मैं, और देख लेना अमेजन पे जाके, अच्छा लगे तो ले लेना। प्रोफेशनल प्रोफेशनल एकदम बढ़िया वाले सॉन्ग बनाना चाहते हो तब तो कंडेंसर microphone लेना जो ऑडियो Interface के साथ जुड़े, अदरवाइज बाकी कामों के लिए microphone एकदम टिप टॉप है। भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। और जैसा मैं कहता हूँ बीट बनाते रहो और मजे करते रहो। चलता हूँ।